This is Palak Sharma and in this video we are going to discuss about how to become an electrical engineer. Okay, electrical engineering किस तरीके से परस्यू करनी है, क्या क्या जॉब प्रोफाइल्स हैं, क्या क्या स्कोप है, क्या सैलरी है, कितने कॉलेजेस हैं, क्या क्या कोर्सेज आपको करने होंगे, क्या क्या स्किल्स आपके पास में होनी चाहिए, क्या आगे चल के आपकी ग्रोथ के आपके रिकमेंडेशंस हैं, तो कौन कौन सी कंपनीज हैं, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, तो बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं electrical engineering का आजकल रोल क्या है। electrical engineering आप हर चीज़ देखोगे electricity से चलती है। लाइट हो गई, आपकी फ़ैन हो गए, एसी वगैरह, ये सारी चीज़ें, टीवी, ये सारी चीज़ें किससे? electricity से चलती है। और electricity आपकी बहुत ज़्यादा मेन रोल प्ले कर रही है आज की लाइफ में, ठीक है। हर चीज़ आप electricity से देखोगे, ठीक है। आप एक छोटी से छोटी चीज़ electricity से चलती है। तो आपकी electricity, आप electrical engineering में आप पढ़ते हो किस तरीके से आप पावर को जनरेट करो, थर्मल पावर्स आपके प्लांट हो गए या फिर हाइड्रो पावर प्लांट हो गए, ये सारी जो चीज़ें होती हैं आप electrical engineering में सीखते हैं किस तरीके से आप पावर का जो यूसेज है वो कम से कम कर सकें और किस तरीके से आप एफिशिएंट पावर के सोर्सेज बना सकें जो पॉल्यूशन वगैरह कम करें, ये सारी चीज़ें हम electrical engineering में देखते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अब बात करते हैं electrical engineering क्या है। तो मैंने आपको बताया electrical engineering एक इंजीनियरिंग की इस तरीके की ब्रांच है जिसमें आप इक्विपमेंट्स वगैरह हो गए, डिवाइसेस हो गए, उनकी क्या क्या एप्लीकेशन है, मतलब electricity, इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से चलने वाले डिवाइसेस, इक्विपमेंट्स वगैरह के बारे में स्टडी करते हैं, उनमें किस तरीके से मेंटेनेंस करना है या किस तरीके से और नए नए डिवाइसेस को जनरेट करना है, वो सारी चीज़ें हम electrical engineering में सीखते हैं, ठीक है। आगे बात करें what do electrical engineers do, electrical engineers का काम क्या होता है, तो वो मैंने आपको बताया electrical engineer क्या करते हैं। कुछ नए नए electrical सिस्टम्स हो गए या कोई इक्विपमेंट्स जो आते हैं आपके, उनको टेस्ट करना, उनके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो उनको मेंटेन करना, ये सारी चीज़ें वो फिजिक्स की और मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट को लगा करके अप्लाई कर अप्लाई करके उन्हें बनाना सीखते हैं, उनको मेंटेन करना सीखते हैं, ठीक है। तीन बेसिक ब्रांचेज हैं, electricity, electromagnetism एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, जो बहुत ज़्यादा एक छोटे से छोटी चीज़ से बड़ी बड़ी चीज़ में वो लगाना सीखते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं एजुकेशन क्या रिक्वायर्ड है, मतलब एजुकेशन क्या रिक्वायर है उसकी बात हम थोड़ी देर में करेंगे। अब सबसे पहले अगर आप एजुकेशन लेना शुरू कर देते हो तो आपको पर्टिकुलरली चीज़ें पढ़नी क्या पड़ेंगे, ठीक है। जैसे अगर मैंने बताया था आपको सिविल इंजीनियरिंग में क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, तो ऐसे आपको electrical engineering में क्या पढ़ना पड़ेगा, सारी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक्स के रिगार्डिंग जो चीज़ें हैं वो वो पढ़नी पड़ेंगी आपको। Electricity, टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। जो लेंथ है हर डिग्री की यूजुअली आपकी फोर टू फाइव ईयर्स तक चली जाती है, ठीक है। आगे बात करते हैं हम सबसे पहले कौन कौन से कोर्सेज आप परस्यू कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला है आपका डिप्लोमा इन electrical engineering. अगर आप चाहते हो, आपने टेंथ क्लास के बाद ही electrical engineering में चाहते हो कि बहुत अच्छा करियर मेरा आगे चल के हो और आप अभी से electrical engineering के बेसिक्स को समझना चाहते हैं, तो आप टेंथ क्लास के बाद में डिप्लोमा कर सकते हैं electrical engineering में। दो साल का आपका डिप्लोमा है। एलिजिबिलिटी इसकी है कि आपने टेंथ क्लास में minimum forty five to fifty percentage science और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में स्कोर किया हो, ठीक है। और आपके पास में English as one of compulsory subject होना ज़रूरी है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं, अगर आप ट्वेल्थ के बाद में परस्यू करना चाहते हैं electrical engineering तो आप बीटेक कर सकते हैं electrical engineering में। उसकी ड्यूरेशन है आपकी फोर ईयर की। इसकी एलिजिबिलिटी क्या है कि स्टूडेंट के पास में आपका टेन प्लस टू की डिग्री हो, मतलब ट्वेल्थ क्लास उसने करी हो science, physics, chemistry and maths के बैकग्राउंड से, ठीक है। फिजिक्स होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, electricity आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। इसके लिए आपके बीटेक में जो एडमिशन प्रोसेस है वो आपका JEE mains, JEE advance, M H C E T, K C E T और जो एग्जाम्स हैं आपके एलिजिबिलिटी उनके बेसिस पर आपके इसमें एडमिशन्स होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं M tech in electrical engineering. अगर आपने एक बार बीटेक परस्यू पूरे तरीके से कर ली तो आपको बहुत अच्छे अच्छे जॉब्स मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं बीटेक के बाद में आप और ग्रिप बनाएं अपनी electrical engineering पे, तो बच्चे आप गेट का एग्ज़ाम है वो आप परस्यू कर सकते हैं। गेट के एग्ज़ाम के बाद में आपको एम टेक करने का मौका मिलता है। गेट से मतलब आपको एम टेक के लिए अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिल जाते हैं, ठीक है। फिर आप एम टेक परस्यू कर सकते हैं जो आपकी दो साल की होती है, ड्यूरेशन उसकी टू ईयर्स की है एम टेक की, ठीक है। यहाँ पर आया नहीं थोड़ा सा, ड्यूरेशन उसकी टू ईयर्स की होती है, ठीक है। और गेट के एग्जाम के स्कोर के मेरिट लिस्ट पे आपको उसमें कॉलेजेस मिलते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं कौन कौन से आपके electrical engineering के लिए एंट्रेंस एग्जाम होते हैं। तो JEE mains one of the most recognised exam सबको पता है, ठीक है। L P U, N E S T, A U E T, J E advance, COMEDK, Assam, C double E, BITSAT, W B J E, W B J E सब पता है, जादवपुर यूनिवर्सिटी के लिए होता है, वेस्ट बंगाल का, ठीक है। आप इन सारे एग्जाम्स को देने के बाद कौन कौन से बेस्ट कॉलेजेस है जो आपको मिल सकते हैं, तो कॉलेजेस इसमें अच्छे खासे चलते हैं। आई I T top पे रहते हैं, I I T Bombay, I I T Delhi, I I T Kharagpur, Kanpur. I I Ts में एडमिशन के लिए आपको पता ही है JEE mains and then your JEE advance, ठीक है। और अगर आप प्राइवेट कॉलेज में नाम देखो, सबसे पहले बिट्स का नाम है, ठीक है। फिर आपके कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस सबसे ज़्यादा ऊपर रहते हैं, ठीक है। N I T Calcutta, I N T Rourkela और आपके मणिपाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये सारे जो कॉलेजेस हैं आपके अच्छे कॉलेजेस हैं, ठीक है। निरमा यूनिवर्सिटी, तो आप इनमें एक बार अप्लाई करने के लिए आपको ये जो एंट्रेंस एग्जाम मैंने पहले बताए थे आप उनमें थोड़ा सा ध्यान दें, ठीक है। आगे बात करते हैं हम सबसे पहले कौन कौन सी electrical engineering की टॉप कंपनीज है, मतलब प्लेसमेंट के बेसिस पर अगर आप देखोगे तो कौन कौन सी कंपनीज वन नंबर पे, टू नंबर पे जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑफर करेंगी सैलरी के बेसिस पर, ठीक है। आगे बात कर हम अभी इसमें पढ़ते हैं। सबसे पहले है आपका Bharat heavy Bharat heavy electricals limited, Siemens, A B B, Havells, Adani, ये सारे जो हैं, बजाज, सबने नाम सुना होगा बजाज का तो, ठीक है। टाटा हो गए, फिलिप्स हो गए, विप्रो हो गया, ठीक है। ये सारे जो आपके एग्जाम्स होते हैं, ये सारी जो कंपनीज हैं उनके बेसिस पर आपको लेती हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं हम salary of electrical engineering. अगर आप electrical engineering का कोर्स परस्यू करते हैं तो आपकी सैलरी क्या होगी, ग्रोथ क्या होगी, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ग्रोथ electrical engineering में होनी होनी है। ये एक इस तरीके का करियर ऑप्शन है कि आपको इसमें इमर्जिंग फील्ड्स मिलते ही जाने हैं, ठीक है। आज की लाइफ में आप देखोगे electricity इंपॉर्टेंट होती ही जा रही है ज़्यादा ज़्यादा, ठीक है, और नए नए सोर्सेज मिलते जा रहे हैं, तो आपकी ग्रोथ इस इंडस्ट्री में आपकी पक्का होनी है, ठीक है। और अगर सैलरी की बात करूँ तो फ्रेशर्स आपकी eighteen thousand to thirty thousand रहती है। और अगर आप अभी टू लाख पर एनम से फ्रेशर्स में ज्वाइन करते हैं, पर एनम की बात कर रही हूँ मैं, आप एक्सपीरियंस और स्किल्ड पर्सन है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी मिलेगी और एक्सपीरियंस के बेसिस पर सैलरी इसमें बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस करती है। सारी इंजीनियरिंग में बेसिकली सेम ही बातें हैं, ठीक है।
अब आई होप कि मेरी, मैं आपको सारी चीज़ें समझा पाई हूँ electrical engineering के बारे में। अगर फिर भी कोई डाउट आपको आता है electrical engineering के बारे में तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर अपने डाउट्स को टाइप कीजिए, मैं आपके सारे डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगी। तब तक के लिए bye bye, see you later. और एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बच्चे, हमने पूरे की पूरी वीडियो पे, पूरे के पूरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है टाइप ऑफ इंजीनियरिंग के बारे में। आप जाकर के उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वो देख सकते हैं। उसमें हमने civil engineering, software engineering, electrical engineering और भी काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की हुई हैं, तो उसे चेकआउट कीजिएगा। Till then bye bye.